वेलकम मित्रों, नमस्कार दोस्तों। आज दोस्तों मैं लेकर हाजिर हूँ आपके लिए UPस्पेशल का पार्ट नंबर तीन, भाग नंबर थ्री दोस्तों लेकर हाजिर हूँ, जिसमें बहुत ही महत्वपूर्ण टॉपिक मैंने शामिल किए हैं, तीन टॉपिक। एक है मुख्यालय से भिन्न नाम वाले जिले, जैसे जालौन का औरई मुख्यालय है, पंचायत राज प्रणाली तिहत्तरवां चौहत्तरवां संविधान संशोधन, छत्तीसगढ़ उत्तराखंड झारखंडों का निर्माण। मुख्यालय से भिन्न नाम वाले जिले दोस्तों आपको ध्यान से नोट कर लेने हैं, याद कर लेने हैं। कुछ लगभग बारह या तेरह हैं, तो वो ज़िले कौन से हैं जिनका मुख्यालय अलग है। जैसे आपका खुद का जालौन है, उसका मुख्यालय क्या है, औरई है। चलिए मित्रों प्रारंभ करते हैं। तो कॉपी पेन लेकर के तैयार होंगे आप, नोट करते जाइएगा। ज़िले का नाम अलग और मुख्यालय का नाम अलग करिएगा। अमेठी दोस्तों जिला है, गौरीगंज उसका मुख्यालय है। अमेठी डिस्ट्रिक्ट का मुख्यालय कहाँ है, गौरीगंज है। संत कबीर नगर ज़िले का मुख्यालय खलीलाबाद है। जो संत कबीर नगर है दोस्तों वो खलीलाबाद उसका मुख्यालय है। गौतम बुद्ध नगर का दोस्तों मुख्यालय नोएडा है। दोस्तों ये थोड़ा सा कठिन ज़रूर हैं, एक नंबर का कभी भी आ जाता है। जो वीडियो का पेपर हुआ था उसमें ये एक नंबर के मुख्यालय आए हुए थे। तो दोस्तों तैयार कर लीजिए। गौतम बुद्ध नगर का नोएडा, कौशाम्बी का मंझनपुर और अंबेडकर नगर दिया है। अंबेडकर नगर ज़िले का मुख्यालय है अकबरपुर, ओनली अकबरपुर है दोस्तों। और कुशीनगर का है पडरौना। दोस्तों अगला है कानपुर देहात, अगला जिला है कानपुर देहात। इस ज़िले का दोस्तों मुख्यालय है अकबरपुर माती। दोस्तों ये बहुत ही मोस्ट है, ये एग्जाम में आ चुका है अकबरपुर माती। अगला दोस्तों सिद्धार्थनगर है, सिद्धार्थनगर का मुख्यालय नौगढ़ है। दोस्तों क्या है, नौगढ़ या नौगढ़, ये आपके मुख्यालय हैं। सिद्धार्थनगर का नौगढ़। सोनभद्र जो जिला है उसका राबर्ट्सगंज, क्या है दोस्तों, राबर्ट्सगंज। ये बहुत ही मोस्ट है सोनभद्र और कानपुर देहात। कानपुर देहात का अकबरपुर माटी और सोनभद्र का राबर्ट्सगंज। जालौन ये आपका ही जिला है, तो जालौन का क्या है मुख्यालय दोस्तों, आपको तो मालूम है, औरई। दोस्तों ऐसे ही होते हैं मीन्स जहाँ पर प्रशासनिक या जो अधिकारी या प्रशासन होता है वो मुख्यालय बनते हैं। तो औरई एक सेंट्रल है जालौन का, जहाँ पर मुख्यालय पूरा है, तो प्रशासनिक कार्य सभी हैं। फर्रुखाबाद का मुख्यालय है दोस्तों फतेहगढ़। संभल का है पवांसा। संभल जो आपका क्या है, एक जिला है संभल, उसका मुख्यालय है पवांसा। तो दोस्तों नोट कर लिए होंगे, ये सभी जिलों के बहुत ही मोस्ट हैं। कुछ विशेष दोस्तों जैसे अंबेडकर नगर का अकबरपुर है, कानपुर देहात का अकबरपुर माटी है और जालौन का औरई है, इनको याद रखिएगा। अगला दोस्तों स्टार्ट करते हैं हम पंचायत राज प्रणाली को। जो दोस्तों पंचायती राज प्रणाली है बहुत ही मोस्ट है। पंचायती राज प्रणाली क्या है दोस्तों देखते हैं। उत्तर प्रदेश में पहली बार यूपी में स्वतंत्रता के बाद जो उन्नीस सौ सैंतालीस में आज़ादी मिली थी हमें, उसके बाद उत्तर प्रदेश पंचायती राज अधिनियम उन्नीस सौ सैंतालीस पास किया गया 1947, और 15 अगस्त उन्नीस सौ सैंतालीस को पंचायतों की स्थापना शुरू हो गई थी दोस्तों यूपी में, जब से हमारा देश आज़ाद है। फिर दोस्तों उन्नीस सौ इकसठ बासठ में उत्तर प्रदेश क्षेत्र समिति एवं जिला परिषद अधिनियम उन्नीस सौ इकसठ पारित कर त्रिस्तरीय मीन्स तीन स्तर के ग्राम पंचायत, क्षेत्र पंचायत और जिला पंचायत प्रणाली लागू की गई थी दोस्तों। एक अधिनियम बनाया था उत्तर प्रदेश क्षेत्र समिति एवं जिला परिषद अधिनियम उन्नीस सौ इकसठ।
उसके स्तर पर तीन स्तरीय पंचायत व्यवस्था किया गया था। ग्राम पंचायत, क्षेत्र पंचायत, जिला पंचायत लागू की गई। ऐसा दोस्तों यह सिफारिश बलवंत राय मेहता समिति की सिफारिशों के आधार पर किया गया था। दोस्तों पंचायती राज प्रणाली की बलवंत राय मेहता समिति बनी थी, उसने सिफारिश की थी त्रिस्तरीय। उन्नीस सौ बानवे में केंद्र सरकार द्वारा पंचायतों को संवैधानिक दर्जा देने के लिए उद्देश्य से तिहत्तरवां संविधान संशोधन करके अध्याय नौ मीन्स भाग नौ जोड़ा गया और अनुच्छेद 243 ए से 243 ओ तक व्यवस्था की गई पंचायती राज की। अगला दोस्तों ध्यान से याद रखना है, तिहत्तरवां संविधान संशोधन के अनुक्रम में उत्तर प्रदेश पंचायत विधि संशोधन विधेयक पारित किया गया और 22 अप्रैल उन्नीस सौ चौरानवे से प्रवृत्त किया गया, मीन्स लागू किया गया। तो तिहत्तरवां संविधान संशोधन के अनुक्रम में उसके तहत उत्तर प्रदेश ने पंचायत विधि संशोधन अधिनियम पारित किया था विधेयक कब? उन्नीस सौ चौरानवे में। अगला है दोस्तों जिला पंचायत। मित्रों जिला पंचायत को देखते हैं। त्रिस्तरीय व्यवस्था में सबसे शीर्ष पर जिला पंचायत होता है, जिनके अध्यक्ष एवं उपाध्यक्ष के चुनाव जिला पंचायत के सदस्यों द्वारा किया जाता है। इनके विरुद्ध अविश्वास प्रस्ताव चुने जाने के एक वर्ष के भीतर नहीं किया जा सकता। चुनाव क्षेत्र के वयस्क जनता द्वारा किया जाता है। दोस्तों ये थोड़ा सा कठिन जरूर है टॉपिक, तो समझ लीजिए अच्छे से, क्योंकि ये आ जाता है स्थानीय प्रशासन आपके यूपीटीईटी में दिया गया है। तो दोस्तों जिला पंचायत को समझ गए होंगे, ये त्रिस्तरीय पंचायत व्यवस्था का शीर्ष स्तंभ है। इसको दोस्तों जो चुने जाएँगे उनके विरुद्ध, उन सदस्यों के विरुद्ध एक साल के भीतर अविश्वास प्रस्ताव नहीं लाया जा सकता, ये पूछा गया है प्रश्न, और वयस्क मतदाताओं के द्वारा ये चुने जाते हैं। अगला दोस्तों है क्षेत्र पंचायत। क्षेत्र पंचायत त्रिस्तरीय व्यवस्था का द्वितीय स्तर है, जिसमें क्षेत्र पंचायत होता है। प्रत्येक, प्रत्येक क्षेत्र पंचायत में एक प्रमुख तथा एक उप प्रमुख होता है। क्षेत्र पंचायत जो है उसमें एक प्रमुख होता है, क्षेत्र प्रमुख और एक उप प्रमुख। प्रमुख का चुनाव ग्राम सभा द्वारा चुने गए क्षेत्र पंचायत के सदस्यों द्वारा होता है। क्षेत्र पंचायत के प्रमुख के विरुद्ध अविश्वास प्रस्ताव चुने जाने के एक वर्ष के भीतर नहीं किया जा सकता। दोस्तों जो उसमें था वो यही इसमें भी शर्त है। क्षेत्र पंचायत, जिला पंचायत एवं ग्राम पंचायत के बीच की कड़ी होता है दोस्तों ये, मीन्स एक ज्वाइंट कह लीजिए। जो क्षेत्र पंचायत है वो जिला पंचायत और ग्राम पंचायत के बीच की कड़ी है। इस पंचायत का सचिव बीडीओ होता है दोस्तों, बीडीओ। ओके दोस्तों, ब्लॉक डेवलपमेंट ऑफिसर्स। जिला पंचायत, क्षेत्र पंचायत, ग्राम पंचायत, ये देखिए नीचे लिखा हुआ है, तो ये समझ गए होंगे। ऊपर होता है जिला, फिर बीच में होती है क्षेत्र, फिर होता है ग्राम पंचायत। लास्ट दोस्तों यही बचा है ग्राम पंचायत, ये भी देख लीजिए आपके सामने ओपन है।
सबसे निचले स्तर पर ग्राम पंचायत होती है, जो त्रिस्तरीय पंचायत व्यवस्था थी उसके निचले क्रम में ग्राम पंचायत। ग्राम पंचायत का अध्यक्ष प्रधान होता है। इसका अध्यक्ष ग्राम सभा के 18 वर्ष या उससे अधिक आयु के मतदाताओं द्वारा प्रत्यक्ष किया जाता है। इसका दोस्तों जो अध्यक्ष होता है प्रधान, गाँव का प्रधान होता है, वो अध्यक्ष होता है ग्राम पंचायत का। तो इसका चुनाव कौन करते हैं? अठारह वर्ष या उससे अधिक की उम्र के मतदाता। अगला पॉइंट है दोस्तों, ग्राम पंचायत के सदस्यों का चुनाव प्रत्यक्ष रूप से ग्राम सभा द्वारा किया जाता है। अगला पॉइंट है इसी के आगे, ग्राम पंचायत का सदस्य या प्रधान चुने जाने हेतु न्यूनतम आयु 21 वर्ष होती है दोस्तों, ये बहुत ही पॉइंट मोस्ट है। इस पंचायत का सचिव ग्राम विकास अधिकारी वीडीओ विलेज डेवलपमेंट ऑफिसर्स होता है। सचिव का दोस्तों ध्यान से रखना, वो बीडीओ है, ब्लॉक डेवलपमेंट ऑफिसर। ये कौन है? विलेज डेवलपमेंट ऑफिसर, वीडीओ। दोनों में अंतर है दोस्तों। ग्राम पंचायत का वीडीओ होता है ग्राम विकास अधिकारी। यहाँ पर भी पूर्वोत्तर की तरह छह समितियाँ बनाई जाती हैं मित्रों। तो ये छह समितियाँ नोट कर लीजिए, कौन कौन सी हैं? प्रशासनिक समिति, नियोजन एवं विकास समिति, शिक्षा समिति, निर्माण कार्य समिति, स्वास्थ्य एवं कल्याण समिति, जल प्रबंधन समिति। ये छह समितियाँ दोस्तों तीनों चरण में, क्षेत्र, ग्राम और जिला पंचायत में। अगला दोस्तों आपके सामने एक आ जाता है नगर निकाय प्रणाली। ये मित्रों संयुक्त प्रांत नगर पालिका अधिनियम 1916 में पारित किया गया था यूपी में। संयुक्त प्रांत नगर पालिका अधिनियम 1916 सबसे पहले चल रहा था यहाँ से नगर निगम। ओके दोस्तों, 1916 से चला आ रहा है। संवैधानिकता के अभाव में नाजुक वित्तीय स्थिति आदि कारणों से ये निकाय समुचित ढंग से कार्य नहीं कर पा रहा था। अतः उन्नीस सौ बानवे में केंद्र सरकार द्वारा संविधान में चौहत्तरवां संविधान संशोधन करके नया एक अध्याय जोड़ा गया नौ का, जिसके तहत अनुच्छेद 243 पी से 243 जेड जी तक इसके लिए विशेष व्यवस्था की गई। तो दोस्तों नगर निकायों को क्या मिल गया? संवैधानिक दर्जा। तो दोस्तों संविधान संशोधन याद रखिए, चौहत्तरवां संविधान संशोधन नगर पालिका नगर निगम से संबंधित है। मित्रों यह भाग नौ का में जोड़ा गया था, संविधान के भाग नौ का में, याद रखिएगा इसे। अगला पॉइंट वाइज दिए गए हैं। चौहत्तरवां संविधान संशोधन के बाद उत्तर प्रदेश सरकार द्वारा उत्तर प्रदेश स्थानीय स्वशासन कानून संशोधन अधिनियम उन्नीस सौ चौरानवे नाम से एक नया कानून बनाया गया। जब संवैधानिक दर्जा मिल गया नगर, नगर निगम, निगम को और नगर निकायों को, तो यूपी ने भी अपना एक अधिनियम बना लिया। कब? उन्नीस सौ चौरानवे में। इस अधिनियम में राज्य के संपूर्ण नगरीय क्षेत्र को तीन भागों में विभक्त किया गया था। एक था दोस्तों नगर निगम, दूसरा होता है नगर पालिका, तीसरा होता है नगर पंचायत। ओके दोस्तों, ये तीन चरण होते हैं नगर निकायों में। दोस्तों अगला पॉइंट दिया गया है, नगर निगम में मेयर और उप मेयर होता है, याद रखिएगा, ये पूछ लेता है कई बार। नगर पालिका परिषद में एक नगर पालिका अध्यक्ष और एक उपाध्यक्ष होता है, जबकि नगर पंचायत में एक अध्यक्ष और एक उपाध्यक्ष होता है। तो दोस्तों इन बिंदुओं को ध्यान से याद रखिएगा, मैं एक बार रिकॉल किए दे रहा हूँ। तो पंचायती राज व्यवस्था को संवैधानिक दर्जा दिलाने के लिए केंद्र सरकार ने उन्नीस सौ बानवे में तिहत्तरवां संविधान संशोधन किया, जो भाग संविधान के नौ में है और अनुसूची नंबर ग्यारह में उल्लिखित है। अगला दोस्तों एक था नगर पालिका नगर निकाय प्रणाली, उसको संवैधानिक दर्जा दिलाने के लिए केंद्र सरकार ने चौहत्तरवां संविधान संशोधन किया, जिसे भाग नौ का में जोड़ा गया और अनुसूची जोड़ी गई एक, भाग अनुसूची नंबर बारह जोड़ा गया। ओके दोस्तों, याद रखिएगा इन दोनों मोस्ट पॉइंटों को। और ये नगर निकाय तीन चरण में होते हैं, नगर पालिका, नगर निगम और नगर पंचायत। अगला दोस्तों बहुत ही पॉइंट मैंने एक शामिल कर दिया है, तीन मोस्ट है ये, नोट कर लीजिए इन्हें ध्यान से और देख लीजिए भारत के नक्शे में। एक नवंबर 2000 को छत्तीसगढ़ राज्य को मध्य प्रदेश से अलग करके बनाया गया कौन सा, छब्बीसवां, छब्बीसवां राज्य बना था छत्तीसगढ़ एक नवंबर 2000 सन को मध्य प्रदेश से अलग होकर के। अगला है दोस्तों ये देखिएगा, कलर दिख रहा है भारत के मैप में कलरफुल, वो है राज्य उत्तराखंड। और ये कब बना था, 9 नवंबर 2000 सन को। 9 नवंबर 2000 सन में तेरहवां, तेरह जिलों को अलग करके उत्तर प्रदेश से अलग किए गए थे ये तेरह जिले, और बनाया गया था सत्ताईसवां राज्य, ट्वेंटी सेवनवां राज्य बन गया 9 नवंबर 2000 को। अगला है दोस्तों 15 नवंबर 2000 को कौन सा बना, देखिएगा ये कलर दिख रहा है, ये झारखंड राज्य है। तो 15 नवंबर 2000 को बिहार राज्य से बिहार के दक्षिणी जिलों को अलग करके एक नया राज्य बनाया गया अट्ठाईसवां झारखंड राज्य, जिसकी रा-, राजधानी रांची बनाई गई। ओके दोस्तों, वीडियो में आज यहीं समाप्त कर रहा हूँ मित्रों। वीडियो कैसा लगा, जानकारी अगर अच्छी हो, अगर ज्ञानवर्धन हुआ हो तो दिल से लाइक कर दीजिए, चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, बेल आइकन को दबा लीजिए। Thanks for watching video. जय हिंद, जय भारत मित्रों।